दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने फ़ोन में ये जो safe folder होता है उसका password kaise badle सकते हैं। ये जो आप जब अपने फ़ोन में फाइल्स में जाते हैं और यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं तो आपको ये safe folder दिखता होगा। आपने इसका password सेट कर दिया होगा ऑलरेडी। अब आप इसको बदलना चाहते हो तो वो कैसे बदलेंगे? अगर आप यहाँ पे safe folder पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना जो भी password सेट किया था वो डाल करके नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी password change करने का ऑप्शन नहीं दिखता है। ओके, तो अब इसको आप कैसे चेंज करेंगे? इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से होम कर लेना है और चले जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर करना है नीचे की ओर स्क्रॉल, और नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद आपको ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए और उस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पे जो है ऐप्स की लिस्ट दिखाएगा। आपको अगर यहीं पर दिखा रहा है फाइल्स बाय गूगल तो आप इसी पे क्लिक कर लीजिए, अदरवाइज सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करिए और यहाँ पे आप ढूंढ लीजिए। ठीक है, लिख करके भी सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। ओके, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है स्टोरेज एंड कैशे पर। ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे जब आप तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा क्लियर स्टोरेज का, आपको इस पर क्लिक करना। बट इससे पहले आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है, यहाँ पे जब आप क्लियर करेंगे उसके बाद आप वहाँ पे password आपको फिर से सेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो इस, इस तरीके से आप password change तो कर सकते हैं, बट यहाँ पे अगर आप जब क्लियर करेंगे तो यहाँ पे जो भी आपके safe folder में फाइल्स सेव्ड होंगी वो सारी डिलीट हो जाएंगी। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है। तो इसीलिए पहले आपका अभी जो पुराना password है ना, आप इस पर क्लिक करिए, वही password डाल दीजिए, नेक्स्ट करिए और जो फाइल इसमें ऑलरेडी आपने ऐड कर रखी है उनको थ्री डॉट्स पे क्लिक करके move out of safe folder पे क्लिक कर दीजिए ताकि ये यहाँ से बाहर निकल जाएं। उसके बाद आप यहाँ पर जाइएगा, ठीक है, और क्लियर स्टोरेज पे क्लिक करिएगा, यहाँ पे डिलीट पे क्लिक कर दीजिएगा। ओके, और उसके बाद आप होम कर लीजिए और चले जाइए यहीं फाइल्स में। और उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको safe folder पे क्लिक करना है। आपसे कहेगा नया password सेट करने को, तो आप सिंपली यहाँ पर नया password यहाँ पर डाल दीजिए जो भी सेट करना हो, नेक्स्ट करिए, फिर से कंफर्म करिए और यहाँ पे नेक्स्ट करिए और बस आपका नया password सेट हो गया। तो इस टाइप से आप जो है, अ, safe folder ka password change कर सकते हैं, बदल सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए।